Airforce का जो फर्स्ट इंटेक है 2022 का, उसकी जो Enrolment list है पब्लिश की जा चुकी है एक्स एंड वाई ग्रुप दोनों के लिए। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स के काफ़ी डाउट हैं, जो कैंडिडेट, जिन कैंडिडेट्स का जो नाम है मेन लिस्ट में आ गया है उन कैंडिडेट्स के सामने इतनी दिक्कत है नहीं, लेकिन जिन कैंडिडेट का नाम स्टैंड बाई में रखा गया है तो उन कैंडिडेट्स के काफ़ी क्वेरी हैं कि क्या हमारा जो स्टैंड बाई है क्लियर हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। पिछले साल कितने कैंडिडेट्स का जो स्टैंड बाई है वो क्लियर हो गया था। तो इस तरीके के बहुत सारे सवाल होते हैं कैंडिडेट्स के मन में, तो उन सभी सवालों पर आज हम डिस्कस करेंगे और कुल मिलाकर जो कैंडिडेट्स हैं कितने सेलेक्ट किए गए हैं एक्स एंड वाई ग्रुप के लिए ये भी बताते चलेंगे। तो आपकी जो psl है दस इसी मंथ दस नवंबर को जारी की गई थी, उसी psl में आपकी जो कट ऑफ है वह जारी की गई थी। उस psl में सब कुछ बता दिया गया था, इसमें जो डेट बताई गई थी Enrolment list डेट, वह उसी डेट पर जारी की गई थी आपकी शाम सात बजे 25 नवंबर को। तो यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कैंडिडेट्स के लिए, उन इंस्ट्रक्शन को एक बार अवश्य रीड कर जाएं। यहाँ पर जो फर्स्ट इंस्ट्रक्शन है उसमें साफ साफ मेंशन कर दिया है कि यहाँ पर जो कैंडिडेट्स का जो नेम है वह A S C and roll number wise दिया गया है, ना कि उनका मेरिट पोजीशन के अकॉर्डिंग। आपकी जो मेरिट पोजीशन है वो psl में जारी की जाती है, जबकि आपकी जो Enrolment list है उसमें आपका जो ए एस सी होता है और रोल नंबर होता है उसी के अकॉर्डिंग आपका वहाँ पर नाम मेंशन किया गया होता है। जो कैंडिडेट उनको नहीं पता है कि enrolment list and psl में क्या बेसिक अंतर होता है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहाँ से जाकर उस वीडियो को वॉच कर सकते हो जिसमें मैंने सब कुछ पॉइंट बाय पॉइंट आपको बता दिया है कि इसमें बेसिक अंतर क्या होता है। वहीं जो सेकंड पॉइंट है, जो कैंडिडेट अपना जो कॉल लेटर है, कॉल लेटर के बारे में जो कैंडिडेट पूछते हैं कि हमारा जो कॉल लेटर है किस तरीके से जारी किया जाएगा, पोस्ट के थ्रू आएगा या फिर ईमेल के थ्रू आएगा। जब से कोविड नाइन्टीन आपका लागू हुआ है और तभी से क्या है कि जो कॉल लेटर हैं आपके ई कॉल लेटर जारी किए जा रहे हैं ईमेल के द्वारा। तो आपका यहाँ पर कोई भी पोस्ट के ज़रिए नहीं आएगा। जो भी आपका लॉगिन आईडी है उस लॉगिन आईडी के थ्रू आपको वहाँ पर अपना सब कुछ करना पड़ेगा और आपका जो ई कॉल लेटर है वह डाउनलोड हो जाएगा। मैं नेक्स्ट video में ई कॉल लेटर पर ही वीडियो बनाऊंगा, उसमें जो भी पॉइंट दिए गए हैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। तो वही जो सेक थर्ड पॉइंट है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो कैंडिडेट अपना ई कॉल लेटर डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो उनके पास एक ऑप्शन रहेगा जिनका नाम भी इस लिस्ट में वहाँ पब्लिश किया गया। मैं विद प्रूफ आपको दिखाऊंगा। सपोज that तीन पॉइंट को आप देखिए और तीन पॉइंट में सपोज that जो मनीष है उसका यहाँ पर कॉल लेटर जारी नहीं किया जाता है, तो इस कैंडिडेट को क्या होता है कि यहाँ से अपना एक फोटोग्राफ निकलवा कर ले जाना पड़ेगा। और जिस भी डेट, डेट आप यहाँ से देख सकते हैं, इसकी जो डेट है 25 तारीख को इसकी रिपोर्टिंग करनी है ए टी एस बेलगावी पर। तो डायरेक्ट आपको बेलगावी ही पहुँचना है। पहले क्या होता था, आपको अपनी रेस्पेक्टेड ए एस सी पर पहुँचना होता था, लेकिन जब से कोविड नाइन्टीन का प्रोसेस हुआ है, जब से आपका जो भी प्रोसेस होता है आपको वहाँ बेलगांव ही पहुँचना पड़ता है एटीएस। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर से अपना फ़ोटो निकलवा कर ले जाना है साइबर कैफ़े से और वहाँ पर आपको प्रेजेंट करना है और डेट भी इसमें दी गई है। सभी कैंडिडेट के सामने यहाँ पर दी गई तो पहले नंबर पर सीरियल नंबर है, फिर आपकी एएससी है, फिर रोल नंबर है, कैंडिडेट्स नेम है, फिर डीओबी मेंशन की गई है, फिर कॉल डैश मेन में है या फिर स्टैंड बाई में रखा गया है, रिपोर्टिंग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट उसमें नाम दिया गया है, वही रिपोर्टिंग डेट दी गई है और फिर वही रिमार्क में जिस कैंडिडेट्स के सामने कुछ रिमार्क होगा, पॉइंट होगा सीएसबी का, तो उसके सामने रिमार्क मेंशन कर दिया गया होगा। अब मेरे ख्याल से तो इसमें कुछ है नहीं रिमार्क में, अभी मुझे तो दिखा दिखा नहीं है, लेकिन आपके सामने यदि रिमार्क में कोई पॉइंट बना हुआ है तो आप कमेंट में आकर पूछ सकते हैं इसका हमको क्या कुछ करना है। तो आपकी जो रिपोर्टिंग है पच्चीस से चालू हो जाएगी और पच्चीस से उनतीस तक आपकी रिपोर्टिंग चलने वाली है। वहीं हम स्टैंड बाई की बात करें तो कुल मिलाकर जो स्टैंड बाई में कैंडिडेट रखे गए हैं एक्स रूम में, आप यहाँ से जैसे ही इस पर सर्च बार में जाओगे और जैसे ही आप स्टैंड बाई लिखोगे तो आपके सामने स्टैंड बाई वाले कैंडिडेट आ जाएंगे। स्टैंड बाई कितने कैंडिडेट रखे गए हैं। तो ओवरऑल कैंडिडेट्स की बात करें तो ओवरऑल कैंडिडेट जो रखे गए हैं इसमें आपके एक से दस पेज की पीडीएफ है और एक से दस पेज की पीडीएफ में चौबीस सौ चौरानवे कैंडिडेट्स रखे गए हैं, लेकिन सभी मेन में नहीं है। इसमें से चार सौ निन्यानवे अप्रॉक्स आपके फाइव हंड्रेड कैंडिडेट्स जो कि स्टैंड बाई में रखे गए हैं। आप यहाँ से देख सकते हैं, जैसे कि जिनका जो सीरियल नंबर है चौबीस सौ नवासी है, वहीं एस सी इनकी बारह नंबर है, रोल नंबर दिया गया है, इनका नाम आप यहाँ से देख सकते हैं, राजन सिंह है, स्टैंड बाई में रखे गए हैं। उनतीस उनतीस तारीख को इनको यहाँ पर रिपोर्टिंग करना है। उनके ही आप ऊपर आप देख सकते हैं जो अशोक चोयल के नाम से हैं, वो भी स्टैंड बाई में रखे गए हैं। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स कुल मिलाकर फाइव हंड्रेड कैंडिडेट रखे गए हैं स्टैंड बाई में। जो स्टैंड बाई है कैसे क्लियर होता है तो देखिए इनमें से जब जो भी आपके जो विवेक राम चौधरी हैं और उनका जो बयानबाजी हुआ था जिस समय जो अग्निवीर की जो भर्ती हो रही थी और जो चार साल का जो प्रोसेस चल रहा था, उन्होंने उन्होंने साफ साफ मेंशन कर दिया था इस बार की जो वैकेंसी है तीन हज़ार प्लस वैकेंसी होंगी नॉन टेक और टेक दोनों की मिलाकर, कुल मिलाकर। तो टेक की हमेशा से ही ज़्यादा वैकेंसी होती रही है। जो आपका एक्स रूप होता है उसकी टू थाउजेंड के अप्रॉक्स हैं, उसकी जो वैकेंसी है टू थाउजेंड इक्कीस सौ के अप्रॉक्स आपकी वैकेंसी होंगी। वहीं जो वाई ग्रुप वाले कैंडिडेट्स हैं, वाई ग्रुप वाले कैंडिडेट्स की जो वैकेंसी है वह नौ सौ से और एक हज़ार के मध्य आपकी आठ सौ से नौ सौ के मध्य आपकी वैकेंसी होंगी। तो इनमें जो पाँच सौ कैंडिडेट इधर चले गए और इधर आपकी जो psl है, जो आपकी enrolment list है, psl में जो कैंडिडेट रखे गए थे उन कैंडिडेट को भी रख लिया गया था। जो कैंडिडेट अपना मेडिकल भी क्लियर नहीं कर पाए थे लेकिन उनका उसमें नाम था, तो उन कैंडिडेट को हटा दिया गया। जैसा कि वहाँ पर सब कुछ मेंशन कर दिया गया था क्या क्या कुछ किस तरीके से रहेगा। तो यहाँ से आपके जो कैंडिडेट्स सेलेक्ट किए गए हैं, जो मेन में कैंडिडेट रखे गए हैं, आपके उन्नीस सौ दो हज़ार के अप्रॉक्स कैंडिडेट रखे गए हैं। दो हज़ार में से पाँच कम कैंडिडेट रहे, कुल मिलाकर बात करें तो उन्नीस सौ पचानवे कैंडिडेट हैं जो कि स्टैंड बाई मेन में रखे गए हैं।
तो इस तरीके से प्रोसेस है और इनमें से जो स्टैंड बाई क्लियर होगा, जिस तरीके से मेरा कुछ अनुमान है और पिछले कुछ समय से मैं वीडियो भी बना रहा हूँ और मेरा जो अनुभव कहता है कि इसमें से कुछ कैंडिडेट्स अप्रॉक्स 200 कैंडिडेट्स का यहाँ से स्टैंड बाई क्लियर हो जाएगा। डेढ़ सौ से 200 कैंडिडेट अपना स्टैंड बाई क्लियर कर जाएंगे। और वहीं जो वाई ग्रुप की बात करें तो वाई ग्रुप पर चलते हैं। वाई ग्रुप में कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट रखे गए हैं। ये नॉन टेक वाले कैंडिडेट्स की पीडीएफ है, दोनों ही एक साथ पब्लिश की गई थी, जिसमें आपका जो वाई ग्रुप होता है वह कैंडिडेट्स होते हैं, उनका जो नंबर होता है पचास नंबर का पेपर होता है। सेम इंस्ट्रक्शन है, जिस तरीके से जो इंस्ट्रक्शन एक्स ग्रुप वाले अर्थात जो साइंस स्ट्रीम वाले हैं कैंडिडेट्स, उनके जैसे ही सेम आपके यहाँ पर इंस्ट्रक्शन होने वाले हैं। तो आप यहाँ से देख सकते हैं इनमें जो स्टैंड बाई है, स्टैंड बाई भी रखा गया है। जो सीरियल नंबर चार है इसका नाम मोहित है और फर्स्ट एएससी से इसका सिलेक्शन हुआ था, अर्थात इसका जो सेकंड फेज है फर्स्ट एएससी पर हुआ था। स्टैंड बाई में रखा गया है, जबकि उनतीस तारीख को इसको रिपोर्टिंग करना है। और कुल मिलाकर जो अड़तालीस पेज की पीडीएफ है, यहाँ से आप इसको भी देख सकते हैं। एक हज़ार उनहत्तर कैंडिडेट्स इसमें रखे गए हैं। और जो स्टैंड बाई है, स्टैंड बाई की बात करें तो यहाँ से आप फिर से सर्च कर सकते हैं और सर्च कर कर देख सकते हैं कि स्टैंड बाई में कितने कैंडिडेट रखे गए हैं वाई ग्रुप वाले। तो जैसे ही आप स्टैंड बाई इस पर सर्च करते हो तो इसमें भी काफ़ी कैंडिडेट रखे गए हैं। जो वाई ग्रुप है उसमें दो सौ चौदह कैंडिडेट्स हैं जो कि स्टैंड बाई में रखे गए हैं। तो यहाँ से जो वाई ग्रुप है, वाई ग्रुप में आपका वही पचास से सौ के अप्रॉक्स कैंडिडेट्स का यहाँ से स्टैंड बाई क्लियर हो सकता है। और स्टैंड बाई कैसे क्लियर होता है, वहाँ पर क्या कुछ प्रोसेस होता है स्टैंड बाई, और कौन-कौन कैंडिडेट्स अपने स्टैंड बाई को क्लियर कर जाते हैं, यदि आप कमेंट में आकर बोलोगे तो मैं उस पर भी एक अवश्य वीडियो बना दूंगा कि किस तरीके से कैंडिडेट्स का वहाँ पर स्टैंड बाई क्लियर होता है। तो यही आपको फ़िलहाल बताना है कि कितने कैंडिडेट स्टैंड बाई में रखे गए हैं, क्या कुछ प्रोसेस है, और आपकी जो रिपोर्टिंग है वो पच्चीस तारीख से प्रारंभ होकर उनतीस तारीख तक चलने वाली है। तो थैंक्स, जय हिंद।